तो दोस्तों, बड़ी खबर आ रही है, लॉरेंस का करीबी Gangster Deepak Tinu जेल से फरार हो गया है। लॉरेंस ने पुलिस को दे दी है धमकी। क्या है पूरा मामला, आज की इस वीडियो में जानेंगे। चलिए वीडियो देखते हैं। Punjab पुलिस के मुताबिक मानसा के सीआईए इंचार्ज अपनी प्राइवेट गाड़ी में Gangster Deepak Tinu को लेकर मानसा जा रहे थे, तभी मौका देखकर वह फरार हो गया। घटना शनिवार रात करीब 11 बजे की है। टीनू 2017 से जेल में बंद था और Lawrence Bishnoi गैंग का हिस्सा रहा। पुलिस ने बताया कि Deepak tinu से मूसेवाला मर्डर केस में अहम पूछताछ की जानी थी, इसलिए उसे वहां पर ले जाया जा रहा था, लेकिन वह बीच में ही फरार हो गया। गैंगस्टर दीपक कुमार उर्फ टीनू शनिवार रात चौथी बार पुलिस हिरासत से फरार हो गया। टीनू Lawrence Bishnoi गैंग का गुर्गा था और उसे पुलिस sidhu moosewala मर्डर केस में पूछताछ करने के लिए लेकर जा रही थी, रिमांड पर लेना चाहती थी। गैंगस्टर दीपक इस समय कपूरथला जेल में बंद रहा था। फिलहाल वह जेल से फरार हो गया है। पुलिस ने बताया कि Gangster Lawrence Bishnoi का साथी Deepak tinu मानसा के सीआईए स्टाफ की हिरासत से फरार हुआ है। मानसा पुलिस उसे कपूरथला जेल से रिमांड पर लेकर आई थी। मूसेवाला मर्डर केस की प्लानिंग में आखिरी कॉन्फ्रेंस कॉल लॉरेंस और टीनू के बीच 27 मई को हुई थी और 29 मई को sidhu moosewala का मर्डर हुआ था। उसके बाद यह पूरा मामला और भी गंभीर हो गया है और इसकी फरारी तो खतरनाक है। गैंगस्टर दीपक पर 34 से ज़्यादा केस। दीपक के खिलाफ Punjab, हरियाणा, राजस्थान और दिल्ली समेत विभिन्न राज्यों में करीब 34 से ज़्यादा केस दर्ज हैं। इनमें हत्या, हत्या के प्रयास, अवैध हथियार रखने के व जबरन वसूली के आरोप हैं। यह भी हैरान करने वाली बात है कि टीनू पहले भी पुलिस को 4 बार चकमा देकर फरार हो चुका है और अब की बार फिर फरार हुआ है। 2017 में अस्पताल से भाग निकला था। बताया गया है कि टीनू अब अंबाला के सेंट्रल जेल में बंद था। तब 17 जून 2017 को उसे मेडिकल चेकअप के लिए पंचकुला लाया गया था। यहां वह Sampat Nehra और उनके सहयोगियों की मदद से सिविल अस्पताल से एक सिपाही की आंखों में मिर्ची स्प्रे फेंककर भाग निकला था। हालांकि सितंबर 2017 में उसे बेंगलुरु से वापस गिरफ्तार कर लिया था। हरियाणा का रहने वाला है दीपक। Deepak tinu हिसार के नारनौंद का रहने वाला है और कई बार पुलिस की नींद उड़ाने के लिए चर्चित है। उसने सबसे पहले नई दिल्ली में गोलीबारी के दौरान मोहाली पुलिस को नींद उड़ाई थी। फिर हरियाणा के एक गांव में, बाद में पंचकुला, फिर बाद में मानसा में पुलिस की मुश्किलें बढ़ा दी थी। दीपक अक्सर हत्या के वीडियो दिखाकर लोगों में दहशत फैलाता है। फिलहाल पुलिस का कहना है कि गैंगस्टर की तलाश की जा रही है और उसे जल्दी गिरफ्तार किया जाएगा। तो दोस्तों अब आगे देखते हैं कब तक गिरफ्तार हो पाता है, क्या खबर आती है। जैसे कोई बड़ी खबर आएगी हम वीडियो बनाएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए और नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। Thank you so much.